Hi everyone, my name is shivansh bhasin. Welcome back to this channel the Investrology. So guys, आज की मार्केट हम लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छी देखने को मिली। कुछ मेजर फैक्टर्स थे जिसके ऊपर हम लोग अभी स्टडी करते हैं एंड किस रीज़न से मार्केट बढ़ी है, कुछ मेनी फैक्टर्स थे। बट अभी आप लोगों ने लास्ट वीक देखा होगा कि हम लोगों ने बहुत मेजर फॉल देखा है। हमारी इंडियन मार्केट ने एक अच्छा ड्रास्टिक फॉल दिखाया है एंड कुछ ट्रेंड लाइन्स, कुछ लेवल्स भी ब्रेक डाउन हुए हैं। बैंक निफ्टी ने सपोर्ट लिया है, वो भी हम देखेंगे। बट किस तरीके से अब रिएक्ट करना है, किस तरीके से मार्केट सिस्टम पे प्ले करना है, कौन से स्टॉक्स पे फोकस करना है, सारी बातें करेंगे। तो आज की वीडियो थोड़ी सी छोटी होने वाली है बिकॉज आज हम कोई भी स्टॉक्स के बारे में बात नहीं करने वाले, सिर्फ निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में बात करने वाले हैं। बिकॉज अभी मैं थोड़ा सा डाइसी हूँ। आज जिस तरीके से एक ड्रास्टिक मूव हम लोगों को देखने को मिली है, क्या वो सस्टेन कर सकती है या नहीं कर सकती है, first we have to check that and after that हम लोग अपना एक स्टॉक्स के अंदर अपनी पोजीशन बना सकते हैं। ठीक है, सो मैं इंट्राडे के लिए भी तभी नहीं दे रहा बिकॉज कल लाइव मार्केट पे कल आधे घंटे के अंदर जो मूवमेंट होगी उस डिराइव के बेसिस पे मैं आपको बाय और सेल अपने स्टॉक्स के अंदर देने वाला हूँ। सो अभी एक बार चेक करते हैं कि क्या अपने रेजिस्टेंस पे है, सपोर्ट पे है, क्या चीज़ है, क्या मार्केट यहाँ से और ऊपर जा सकती है, कौन से फैक्टर्स थे जिसकी वजह से एक बड़ा ड्रास्टिक अपमूव हम लोगों को देखने को मिला after a very good fall. चलते हैं अपने ट्रेडिंग सेटअप की तरफ। तो वैसे हम लोग अपने ट्रेडिंग सेटअप पे आ चुके हैं। सबसे पहले एक दो फैक्टर्स हैं जो मैं आपको बता देता हूँ जो मेजर मुझे लग रहे हैं। फर्स्ट इज कि Putin is agree to negotiate with the Ukraine, तो एक वो फैक्टर हो सकता है जो बहुत टाइम से हम लोग इमेजिन कर रहे थे, अब जो हम सोच रहे थे वो हो सकता था। इसके अलावा रशिया ने अपनी गैस सप्लाई यूरोप के लिए भी दोबारा स्टार्ट कर दी है, तो वहाँ से क्या हो सकता है कि ना थोड़ा बहुत जो इन्फ्लेशन बढ़ रहा था वो थोड़ा बहुत चार पाँच महीने के लिए रिज्यूम हो सकता है। दैट मीन्स कि लो इन्फ्लेशन हो सकता है अगर गैस सप्लाई दोबारा स्टार्ट हो जाती है। आई थिंक उसकी वजह से हमारी ग्लोबल इकोनॉमी की मार्केट थोड़ी बहुत सुधरी है और उसकी वजह से हमारी मार्केट भी सुधर सकती है, तो ये एक फैक्टर हो सकता है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं एक बार वीकली चार्ट निफ्टी का। तो मेरा थोड़ा सा गला खराब होगा तो मैं बीच में रुक जाऊंगा, बट आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। फर्स्ट इज कि अगर आप आरएसआई चेक करोगे तो आरएसआई ऑलमोस्ट फिफ्टी के ऊपर है। आप देख सकते हो एक बार आरएसआई यहाँ पर ड्रॉप करा था एंड एग्जैक्टली फिफ्टी के पास आया था एंड इसी लेवल से इसने बाउंस करा था and created a record high. After that again ये दोबारा नीचे आया, it create a bullish divergence, मतलब सिंपल डाइवर्जेंस कोई भी नहीं है एंड अभी एग्जैक्टली इस लेवल पर रुका हुआ है। एक बार हम क्या करते हैं, एक बार हम लोग फिबोनाची रिट्रेसमेंट का यूज करते हैं from this bottom to this top. ठीक है, हमने जैसे यूज करा हमने देखा कि exactly it takes a fifty percent pause, fifty percent पे अपना रिट्रेसमेंट पे पॉज लिया and it formed a type of a inside candle, जिसे हम अभी कह नहीं सकते बिकॉज अभी ये हफ्ता स्टार्ट हुआ है। एक बार हम लोग चेक करते हैं कि जो प्रीवियस था from this top to this bottom, इस पे क्या हुआ था।
ठीक है, इस पर अगर हम चेक करेंगे तो क्लोज टू 50% आया था and after that it give a bounce. ठीक है, दो चीजें मैं बता रही है कि एक अच्छे सपोर्ट पे था and it give a bounce, RSI बता रहा है इट गिव अ बाउंस। ठीक है, अब यहाँ पर अगर आप चेक करोगे तो एक राइजिंग वेज पैटर्न है, it's what we call a rising wedge pattern. इसका इसने ब्रेकडाउन दिया, ब्रेकडाउन में कुछ क्रूशियल लेवल का दिया। Let me just show you. ये एक पर्टिकुलर लेवल था जो सिक्सटीन्थ अगस्त को बना था, ये एक पर्टिकुलर लेवल था जो, अ, ऑलमोस्ट ट्वेल्थ सितंबर को बना था ना। आफ्टर दैट एक फॉल हम लोगों ने देखा है। After it gave a breakout, it take a support at this level and it created a record time high. अब यहाँ पर इसने हमने देखा कि अपने इसने राइजिंग वेज पैटर्न को भी ब्रेक डाउन करा ना, आफ्टर दैट इस लेवल को भी ब्रेक डाउन करा एंड जो इस पर्टिकुलर लेवल का लो था ब्रेक डाउन का, अगर आप चेक करोगे, ठीक है, let me just draw the line, ठीक है, दिस इज द लाइन। तो उसके नीचे गया बट आफ्टर दैट उसके ऊपर कंसोलिडेट करना स्टार्ट कर गया। अब व्हाट वी डू इज हम यहाँ पर इसका फिबोनाची लेंगे, ठीक है, इस ड्रास्टिक कैंडल का फिबोनाची लेंगे जिस लेवल से इसने एक ब्रेकडाउन दिया एंड आफ्टर अ ब्रेकडाउन ये एक क्रूशियल लेवल है। <clears throat> Let me just show you, ये एक पर्टिकुलर क्रूशियल लेवल है जहां पे हमारी मार्केट पॉज ले सकती है। अब दो चीजें फैक्टर इन होंगी। फर्स्ट इज अभी हम लोग वीकली टाइम फ्रेम के अंदर स्टडी करें तो ऑन अ वीकली टाइम फ्रेम अगर ये वाली कैंडल इस जोन के ऊपर, ये पर्टिकुलर जोन देख रहे हो, इस जोन के ऊपर ये 61% which level is this 18,200, अगर ये हफ्ते 18,200 के ऊपर क्लोजिंग करता है दैट मीन्स कि हम लोग एक बुलिश मार्केट पे अभी भी है और अपना ये रिकॉर्ड जो है 18,900 का ये भी ब्रेक होने के चांसेस हैं। ठीक है, I am repeating this again, ये भी ब्रेक होने के चांसेस हैं। दूसरा, अगर यहाँ पे कहीं मेजर रिजेक्शन लेता है, let's open a daily time frame, ठीक है, let me remove, I think हम लोगों ने ये लेवल स्टडी करा था, which level is this, या so let me remove this and let me remove this, ठीक है, आई एम रिमूविंग एवरीथिंग तो आपको कंफ्यूजन ना क्रिएट हो, ठीक है। सो अगर ये लेवल पे रिजेक्शन मिलता है, let's go with 2 hours time frame, ठीक है, तो ना 2 आवर्स टाइम फ्रेम अगर इस लेवल पे कहीं रिजेक्शन मिलता है, because it's a gap up, ये गैप डाउन ओपनिंग हुई थी एंड यहाँ पर मल्टीपल रिजेक्शन थे जिस लेवल का ब्रेक डाउन करके ही हम लोगों को एक ड्रास्टिक फॉल देखने को मिला था। सो अगर इस लेवल पर रिजेक्शन मिलता है कल के टाइम पीरियड पे और वहां पर हम लोग देखते हैं फॉल आना स्टार्ट होता है, हम अपनी एक शॉर्ट पोजीशन डेफिनेटली क्रिएट कर सकते हैं। बट अब टारगेट क्या होंगे? Target we are not expecting this particular low. हम क्या करेंगे, फॉर एग्जाम्पल लेट से कि इस लेवल पे आया एंड इसने यहाँ पर हाई क्रिएट करा, यहाँ रिजेक्शन मिला, अब वो नीचे आ रहा है। व्हाट वी डू इज हम ये बॉटम लेंगे, जहां पर वो हाई तक गया है उसका हम एक फिबोनाची लेंगे and we'll create a zone at 50 to 61%। That means कि अगर यहां से वो गिरना स्टार्ट करेगा, दिस शुड बी आवर टारगेट, जहां तक ये पर्टिकुलर इंडेक्स आ सकता है, ठीक है। अगर ये इसके ऊपर क्लोजिंग देता है then we have to wait again, because next दिन हमें देखना है क्या ये एक फॉल्स ब्रेकआउट तो नहीं था, ठीक है, वी हैव, देखिए हम पेशेंसली वेट कर सकते हैं, अदरवाइज हम लोग रैंडमली ट्रेड कर सकते हैं। ठीक है, कि यहाँ ब्रेकआउट आ गया, अब हम ट्रेड एंट्री बना दे, कल हम देखें कि गैप अप गैप डाउन हो जाए और वो एक फॉल्स ब्रेकआउट निकले, तो we have to check everything. ठीक है, we have to be hundred percent sure, after that we can be seventy percent sure अगर हम ट्रेड लेते हैं। ठीक है, सो दो सिनेरियो मैंने तीन सिनेरियो ऑफकोर्स आपको बता दिए। इस लेवल पर रिजेक्शन मिलता है, नीचे आना स्टार्ट होता है, इस जोन के नीचे this should be our target. अगर इसके ऊपर जाना स्टार्ट करता है we'll have to wait for the next day to see अगर इसके ऊपर सस्टेन कर रहा है नहीं कर रहा फॉर थर्टी मिनट्स और फोर्टी मिनट्स अगर कर रहा है then will we can enter in this particular trade. After that fourth scenario is कि मार्केट एक ने एक अच्छी मूवमेंट दी है, ऑलमोस्ट हज़ार पॉइंट बैंक निफ्टी ऊपर गया, तो there is a slightly chance कि एक गैप अप या गैप डाउन के बाद मार्केट साइडवेज भी जा सकती है, तो वो चीज़ भी हम लोग चेक कर सकते हैं। कल ट्यूसडे का दिन है तो वो अच्छा प्रॉफिट दे सकती है हमें, ठीक है, प्रीमियम डीके के थ्रू में। ये पर्टिकुलर चीज़ हो गई है। बैंक निफ्टी एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ on a daily time frame, ठीक है। सो बेसिकली यही सिनेरियो है, बट स्टॉक्स के अंदर हम लोग अभी ट्रेड नहीं करने वाले हैं। बैंक निफ्टी में आपको दिखाता हूँ, let's see this. Bank Nifty ने एक इस लेवल पर रिजेक्शन दिया था ना, आफ्टर that एक ड्रास्टिक फॉल हम लोगों ने देखी थी। आफ्टर that अगेन इसने लेवल को टेस्ट करा था, एक फॉल अगेन आई थी। After that it gave a very good breakout, it gave a breakdown yesterday, that is on Friday it gave a breakdown on this particular level, but it sustained that level because, let me just show you, because of this, wait a second, yeah, because of this, because इसके ऊपर आज तक क्लोजिंग नहीं आई। आप देख रहे हो यहाँ पर भी क्लोजिंग नहीं आई, इस लेवल पे भी क्लोजिंग नहीं आई, इस पे भी आई नहीं आई, but with a green candle it gave a breakout. So यहाँ पर इसने पॉज लिया एंड आफ्टर दैट एक बहुत बढ़िया बुलिश कैंडल हम लोगों को देखने को मिली है। और एक्चुअली में ये बुलिश है बिकॉज इसने गैप डाउन भी रिकवर करा, इसने अपनी previous candle, not this previous candle का फिफ्टी परसेंट पे जाके क्लोज करा है। ठीक है, तो एक बार टू आवर्स का टाइम फ्रेम ओपन करते हैं। So on a two hours time frame, first use of Fibonacci retracement, that is this particular level, और ये एग्जैक्टली फिफ्टी वन और सिक्सटी के पे ट्रेड कर रहा है। ठीक है, अगर ये इस लेवल के ऊपर जाना स्टार्ट करता है, which level is this, forty two thousand eight hundred and fifty के ऊपर जाना स्टार्ट करता है, and on a fifteen minutes time frame if it sustain above this level then yes we can enter in this particular trade. But अब यहाँ पर कॉशियस लेवल क्या आता है, let me just show you. So let's see अगर हम इसके ब्रेकआउट पर ट्रेड ले लें, this is the major level जहाँ पे ये पॉज ले सकता है, this is the major level जहाँ पे ये पॉज ले सकता है। विच लेवल इज दिस, हम ब्रेकआउट बाय कर रहे हैं at eight fifty and the target should be around one hundred, तो दैट इज टू फिफ्टी पॉइंट्स के ऊपर हमें एक रेजिस्टेंस मिल सकता है। सो टू फिफ्टी पॉइंट्स का target also we can imagine it's a huge target, and with call option we can gain a very decent return. ठीक है, so I think this should be the target that we can imagine. Let's say अगर ये नीचे जाना स्टार्ट करता है and we can see a gap down opening, हम इमेजिन नहीं कर रहे हैं but we can let's say that हम एक गैप डाउन ओपनिंग इमेजिन कर रहे हैं। ये पर्टिकुलर लेवल आप देख पा रहे होगे।
ठीक है, ये पर्टिकुलर लेवल है। Let me create a market volume profile analysis. ठीक है, अगर ये लेवल ब्रेक डाउन करता है, our target should be between, first target should be this particular level, let me just show you, and the second target should be this particular range. Because of the market volume profile analysis, सबसे ज्यादा जो volumes active buyers and sellers हैं वो इस जोन के अंदर है। मैं जोन दिखाऊं आपको, इस जोन के अंदर सबसे ज्यादा एक्टिव बायर्स हैं। Let me remove everything so आपके लिए इजी हो जाए समझना। ठीक है, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर बायर्स एंड सेलर्स के बीच में फाइट चल रही है, तो सबसे ज्यादा वॉल्यूम इसके अंदर है। अगर इस जोन के ऊपर सस्टेन करता है that means a good buy signal because there is no volume, तो मार्केट कैन गो अप। अगर इसके नीचे आता है देन वो इस रेंज के अंदर फंस जाएगा, एंड अगर इस रेंज के अंदर फंसेगा then our first target should be this particular level which is the red line, जो हम इमेजिन करके चल सकते हैं। So overall I think the market is, uh, sideways to slightly bullish, and, uh, let me just open the Bank Nifty again. So the market is slightly, uh, sideways to bullish, and, uh, I can imagine definitely कि मार्केट अगर सस्टेन कर पाती है और इन्फ्लेशन सस्टेन रहता है, थोड़ा सा भी स्लो रहता है, थोड़ा सा भी इफेक्ट दिखता है, तो हमारी मार्केट सस्टेन कर सकती है, and it can definitely again create a all time high because we are not seeing the market to fall down very easily. Second चीज, अब लास्ट चीज जो एक बहुत इंपॉर्टेंट है, what we've seen in the past scenario is that कि, um, almost 15th जनवरी तक market tries to go boom, market ऊपर जाना स्टार्ट करती है। After between 15 to 24 January market थोड़ी साइडवेज टू हाईली वॉलेटाइल हो जाती है, एंड आफ्टर 24 जनवरी जब बजट का दिन आने वाला होता है, market slightly trends to go down, एक ब्रेकआउट ऊपर की देती है, बट अगेन एक क्रैश आता है। So we have to be very careful with this month because market is trading all time high at all time high. So if the market tries to fall down, एक ड्रास्टिक फॉल आ सकता है। We have to see that. So try to be active on the news side. देखो कि और क्या बजट के अंदर आ रहा है। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मार्केट को डिराइव करती है that is the corporate tax, जो हमारे स्टॉक मार्केट के टैक्सेस हैं एंड अदर थिंग, जो इंफ्रास्ट्रक्चर के budgets and everything, that is not gonna determine the market much. But ये कुछ चीज़ें हैं जो हमारी मार्केट को डिराइव कर सकती हैं। क्या एक्सपेंस सोचा गया है, क्या बजट निकाला गया इस साल के लिए, you have to focus on that. ठीक है, so that's it for today, but try to focus. और कोई इन स्टॉक्स में हम फोकस भी कर सकते हैं, fertiliser, sugar sector, cement sector, steel sector, infrastructure, railway and defence, ये कुछ हैं जिसपे हम क्वालिटी स्टॉक से लेकर के बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी यूज कर सकते हैं, बिकॉज बजट का महीना स्टार्ट होने वाला है ना, आफ्टर दैट यही पर्टिकुलर स्टॉक्स हाइप करेंगे। ठीक है, न्यूज़ चैनल पे भी यही स्टॉक्स हाइप करेंगे, तो ये अपर सर्किट लगाने की कैपेबल है, तो इन पे भी आप थोड़ा बहुत फोकस करना। एंड, uh, मैं डेफिनेटली ट्राई करूंगा to give you that particular sector के कुछ स्पेसिफिक स्टॉक्स भी। So have a good day guys, bye bye. मैं आप लोगों से कल मिलता हूँ Exactly at 9:45 I will try to give you a trade in Nifty, Bank Nifty और इन एनी पर्टिकुलर स्टॉक जो आपको एक डिसेंट रिटर्न कल के दिन बना के दे सकती है। तो make sure to follow us on Telegram channel. Today I haven't give you much because I have to watch the market, इसलिए मैंने वीडियो नहीं डाली because I have seen a breakdown on Nifty but not a breakdown on Bank Nifty. As you can see यहाँ पर इसने पॉज लिया था, तो आई हैव टू चेक कि the market is going to be a gap down और गैप अप और क्या सस्टेन कर पाएगा नहीं कर पाएगा। And after a very good sustainability I personally think the market is gonna be a sideways और अ स्लाइट फॉल। ठीक है, तो we have to check that. Have a good day, bye bye.